नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS चैनल की इस नई वीडियो में। ये हमारी MCQ Practice Series है। तो आज की इस वीडियो में बेसिकली हम इकोनॉमी के सेगमेंट पर बेसिकली बात करने वाले हैं, यानी कि इकोनॉमी से जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक आज आपको देखने को मिलेंगे वो आपके प्रश्न पत्र के लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखते हैं आज का हमारा पहला सवाल। तो आज का हमारा पहला सवाल है, इसमें आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा किसी वस्तु के लिए मांगी गई मात्रा को प्रभावित नहीं करता है। तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए वस्तु की कीमत, ऑप्शन बी पूरक वस्तु की कीमत, ऑप्शन सी ऑप्शन सी किसी स्थापन्न वस्तु की कीमत, या फिर ऑप्शन डी वस्तु के उत्पादन में आगतों की कीमतें। तो इसका जो सही जवाब होगा वो है आपका ऑप्शन डी। सबसे पहले तो सवाल को समझें। अगर आप सवाल में बताना था कि इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो कि किसी वस्तु की मांगी गई मात्रा यानी कि डिमांड को प्रभावित नहीं करता है, तो आपने सप्लाई और डिमांड अपनी इकोनॉमिक्स में जरूर पढ़ा होगा, उसी से जुड़ा हुआ ये सवाल था। तो डिमांड अर्थशास्त्र को अगर आप देखें, डिमांड इकोनॉमी को अगर आप देखें, तो डिमांड इकोनॉमी का एक सिद्धांत है जो उप, जो उप, डिमांड जो है वो इकोनॉमी का एक सिद्धांत है, यानी कि आपका अर्थशास्त्र का एक प्रिंसिपल है जो उपभोक्ता की उत्पाद या सेवा खरीदने की इच्छा को दर्शाता है। यानी कि अगर आप जो है बाजार से कुछ सामान खरीदने जाते हैं तो कहा जाएगा कि आप उस सामान को डिमांड कर रहे हैं। तो ये हमने डिमांड की बात की, और मांग की गणना उस कीमत के रूप में की जाती है जो उपभोक्ता उत्पाद या सेवा के लिए भुगतान करने को तैयार है। तो बेसिकली ये हमने डिमांड को समझा, डिमांड क्या होता है। अब यहाँ पर जो पहला इंपॉर्टेंट वर्ड आता है वो है आपका स्थापन्न वस्तुएं। स्थापन्न वस्तुएं क्या होता है? स्थापन्न वस्तुएं यानी कि सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट। तो सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट क्या होता है? जिस प्रोडक्ट को आप जो है किसी दूसरे प्रोडक्ट के साथ सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। यानी कि बेसिकली मान लीजिए कि अगर आप कॉफ़ी पीते हैं और कॉफ़ी एक दिन अचानक से गायब हो जाती है तो आप क्या करेंगे? आप चाय पीना पसंद करेंगे। तो आप जो है चाय और कॉफ़ी को सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट के तौर पर देख सकते हैं। आप जो सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट है, बेसिकली सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट की जो मांग है वो मांगी गई वस्तुओं की मात्रा पर विपरीत प्रभाव डालती है, इसलिए विकल्प सी आपका सही नहीं है। इसके अलावा जो आपका जो सेकंड वर्ड था वो है आपका पूरक वस्तुएं। पूरक वस्तुएं क्या होती हैं? तो पूरक वस्तुएं वो होती हैं जो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करती हैं। जैसे कि अगर आप देखें तो आपका जो जैसे पेंसिल की अगर आप बात करें तो पेंसिल और जो आपका रबर है, पेंसिल और रबर क्या है, आपस में पूरक वस्तुएं हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप पेंसिल खरीद के लाते हैं तो आपको रबर भी खरीद के लानी पड़ेगी, क्योंकि आपको इसे मिटाना भी है। इसके अलावा अगर आप दूसरा एग्जाम्पल देखें तो आप कह सकते हैं कि चाय और चीनी यानी कि शुगर, तो चाय और शुगर आपस में पूरक वस्तुएं हैं, क्योंकि अगर आपको चाय बनानी है तो आपको शुगर की जरूरत पड़ने वाली है, केवल तब जब तक आप जो है चाय चीनी वाली चाय पीते हैं। अगर आप जो है डायबिटीज के मरीज हैं तो शायद आपके लिए ये पूरक वस्तु ना रह जाए। तो पूरक वस्तुओं को भी हमने समझा, स्थापन्न वस्तुओं को भी हमने देखा। पूरक वस्तुओं की अगर आप बात करें तो पूरक वस्तुओं की मांग किसी वस्तु की मांग की मात्रा को सीधे प्रभावित करती है। सीधे प्रभावित करने का क्या मतलब है? सीधे प्रभावित करने का मतलब यह है कि चाय और चीनी का अगर आप एग्जाम्पल लें तो अगर आपका चाय की डिमांड बढ़ेगी, यानी कि अगर लोग ज़्यादा चाय खरीदेंगे तो इसका क्या मतलब होगा? इसका मतलब होगा कि लोगों को ज़्यादा चीनी भी खरीदनी पड़ेगी। तो चाय की डिमांड बढ़ने के साथ साथ चीनी की डिमांड भी बढ़ती है, तो दोनों में जो है पॉजिटिव रिलेशन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो है सीधे प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर हमने क्या बात की थी, यहाँ पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। विपरीत प्रभाव की तरफ अगर आप देखें, हमने एग्जाम्पल देख क्या देखा था स्थापन्न वस्तुओं का, चाय और कॉफी का एग्जाम्पल देखा था। यानी कि अगर आपका चाय की डिमांड बढ़ रही है, इसका मतलब क्या है, कॉफी की डिमांड कम हो रही है। तो ये हमने देखा चाय और कॉफी के बीच में क्या रिलेशन है, यानी कि स्थापन्न वस्तुओं और पूरक वस्तुओं के बीच में क्या रिलेशन है। इसके अलावा किसी वस्तु की की जो मांग की मात्रा है उसको प्रभावित करने वाले बहुत सारे कारक होते हैं, जैसे कि खरीदार की आय कितनी है, उपभोक्ता रुझान और स्वाद किस तरह का है, किस तरह का टेस्ट उपभोक्ता रखते हैं। इसके अलावा संबंधित वस्तुओं की कीमत क्या है, इसके साथ साथ संभावित खरीदारों की संख्या कितनी है, भविष्य की आपूर्ति की उम्मीद कितनी है, लोगों को ज़रूरत कितनी है। तो ये तमाम फैक्टर्स हैं जो कि आपका किसी वस्तु की डिमांड को डिसाइड करते हैं। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन, यहाँ पर अगर आप देखें तो आपका जो ऑप्शन डी है वो सही जवाब है, क्योंकि वस्तु के उत्पादन में आगतों की कीमत जो है वो आपका किसी वस्तु की डिमांड को डिसाइड नहीं करती है। आगे बढ़ते हैं, अपने अगले सवाल को देखते हैं। तो हमारा अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक एकाधिकार प्रतिस्पर्धा को दर्शाता है। हमारे ऑप्शन जो है, ऑप्शन ए विभेदित उत्पाद, ऑप्शन जो कथन दो है वो है आपका क्रेताओं और विक्रेताओं की बड़ी संख्या, ऑप्शन जो कथन तीन है वो है एंट्री की बाधाएं, ऑप्शन फोर सजातीय उत्पाद। उसका जो सही जवाब है वो है आपका, हमें नीचे दिए कूट के कूट के आधार पर सही विकल्प का चुनाव करना है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए एक और केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल एक दो और तीन, ऑप्शन सी केवल तीन और चार, या फिर ऑप्शन डी केवल दो और चार। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन ए। ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। ऑप्शन ए सही क्यों है? क्योंकि ये दोनों जो फैक्टर्स हैं वो आपका एकाधिकार प्रतिस्पर्धा को यानी कि मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन को दर्शाते हैं। तो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन यहाँ पर आप अब सबसे पहले हमें समझना होगा कि मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन क्या होता है। तो एकाधिकार प्रतिस्पर्धा की अगर आप बात करें तो ये एक तरह की अपूर्ण प्रतिस्पर्धा आपको देखने को मिलेगी, यानी कि इनकम्प्लीट कंपटीशन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जहां बाजार में आपको कई सारे विक्रेता देखने को मिल जाते हैं जो एक ही उद्योग में एक दूसरे के खिलाफ प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं। ये विक्रेता जो है जो आपका अलग अलग उत्पाद बेचते हैं और इनके उत्पाद जो हैं, जो प्रोडक्ट हैं, वो समान नहीं होते हैं। इस बाजार में इन फर्मों द्वारा भारी विज्ञापन और विपणन किया जाता है और इसी वजह से भारी संख्या में यहाँ पर आपको खरीदार और विक्रेता देखने को मिल जाते हैं। तो इस तरह से आपका जो विकल्प ए है वो सही जवाब हो जाता है।
इसके अलावा अगर एक बार एग्जाम्पल की अगर आप बात करें कि यहाँ पर हमने देखा था कि यहाँ पर जो अपूर्ण प्रति, जो आपका एकाधि, एकाधिकार प्रतिस्पर्धा है, इसके एग्जाम्पल को अगर आप देखें तो मान लीजिए कि फोन इंडस्ट्री जो है, फोन इंडस्ट्री अगर आप देखेंगे तो फोन इंडस्ट्री में क्या होता है, यहाँ पर आपको बहुत सारे विक्रेता देखने को मिलेंगे। एक कंपनी है एप्पल, एक कंपनी है बेसिकली आपका सैमसंग, वीवो, इसके अलावा बहुत सारी दूसरी कंपनियां हैं, वन प्लस हो गया, तो बहुत सारी कंपनियां आपको देखने को मिलेंगी। अब बहुत सारी कंपनियां क्या करती हैं, एक प्रोडक्ट बेचती हैं, यानी कि फोन बेचती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी फोन में आपको बहुत सारा डिफरेंशिएशन देखने को मिलेगा। जो फीचर आपको एप्पल के फोन में मिलेंगे वो आपको सैमसंग के फोन में नहीं मिलेंगे, जो आपको वीवो के फोन में मिलेंगे वो आपको वन प्लस के फोन में नहीं मिलेंगे। तो इस तरह की जो मार्केट होती है, इस मार्केट को आप क्या कहेंगे, इस मार्केट को आप कहेंगे वैसी एकाधिकार प्रतिस्पर्धा। दूसरा एग्जाम्पल अगर आप देखें, दूसरा एग्जाम्पल अगर आप फास्ट फूड का एग्जाम्पल लें तो फास्ट फूड के एग्जाम्पल में अगर आप देखें तो बेसिकली बहुत सारी मार्केट आपको देखने को मिलेगी, मैकडोनल्ड्स आपको देखने को मिलेगा, और इसके अलावा अगर आप देखें तो बहुत सारी कंपनीज हैं जो कि आपका बर्गर किंग हो गया, बर्गर बेचती हैं बहुत सारी कंपनियां। इसके अलावा बहुत सारी कंपनियां भारत में बर्गर बेचती हैं, लेकिन होता क्या है, बहुत सारी कंपनियां बर्गर बेच तो रही हैं, लेकिन बर्गर एक ही प्रोडक्ट है, उसके बावजूद भी बर्गर के प्रोडक्ट में आपको अलग अलग चीजें देखने को मिलेंगी। बर्गर किंग का बर्गर अलग होगा, मैकडोनल्ड्स का बर्गर अलग होगा, इसके अलावा दूसरी जो कंपनियां हैं उनका बर्गर अलग होगा। तो इस तरह से इस वाली जो इस तरह का जो बाजार होता है उसकी विशेषता क्या है, यहाँ पर कई विक्रेता मौजूद होते हैं, उनका प्रोडक्ट भी एक ही तरह का होता है, लेकिन प्रोडक्ट में आपको बहुत सारे डिफरेंशिएशन देखने को मिलेगा। और एक इंपॉर्टेंट फीचर ये भी है कि इसका ये जो कंपनियां हैं बहुत सारे एडवर्टीजमेंट करती हैं, क्योंकि विक्रेता बहुत सारे हैं तो अलग अलग विक्रेता जो है अपनी विशेषता बताने के लिए एडवर्टीजमेंट करते हैं। तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो कंपनियों के एड्स आपको देखने को मिलेंगे, और इन एडवर्टीजमेंट का परिणाम रहता है कि खरीदार और विक्रेताओं की संख्या आपको बहुत ज्यादा देखने को मिल जाती है। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। हमारा अगला सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अन्य चीजें विपरीत रहने पर बाजार में किसी वस्तु की मांग बढ़ सकती है यदि हमारा कथन है ऑप्शन ए, कथन एक इसके विकल्प की कीमत बढ़ जाती है, और कथन दो इसके पूरक की कीमत बढ़ जाती है, कथन तीन वस्तु घटिया वस्तु है और उपभोक्ताओं की आय बढ़ जाती है, और कथन चार इसकी कीमत गिर जाती है। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन सही नहीं है, हमें ये बताना है। हमारा विकल्प जो है ऑप्शन ए केवल एक और चार, ऑप्शन बी केवल दो तीन और चार, ऑप्शन सी केवल एक तीन और चार, या फिर ऑप्शन डी केवल एक दो और तीन। इसके सही जवाब की अगर आप बात करें तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन ए। ऑप्शन ए सही जवाब किस तरह से है उसको अगर आप समझने की कोशिश करें तो ऑप्शन ए क्या है, एक और चार यहाँ पर सही जवाब है। यानी कि अगर जो है इसके विकल्प की कीमत बढ़ जाती है या फिर इसकी जो है कीमत गिर जाती है तब जाकर के किसी वस्तु की डिमांड जो है बढ़ सकती है। इसको आप जो है विस्तार से अगर आप समझने की कोशिश करें, उसको समझने की कोशिश हम पहले भी कर चुके हैं। इसके विकल्प की कीमत यानी कि जो है सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट की यहाँ पर बात हो रही है, स्थापन्न वस्तु की यहाँ पर बात हो रही है, उसको आप याद रखिएगा। सबसे पहले मांग के नियम की अगर आप बात करें, लॉ ऑफ डिमांड को अगर आप देखें तो अन्य चीजें समान रहने पर अगर किसी वस्तु की मांग और उसकी कीमत के बीच में नकारात्मक संबंध होता है। नकारात्मक संबंध का क्या मतलब है इसका मतलब ये है कि जब वस्तु की कीमत बढ़ती है तो उसकी मांग गिर जाती है और जब उस वस्तु की कीमत घटती है तो उसकी मांग जो है बढ़ जाती है, यानी कि यहाँ पर आपका जो है जो कथन चार है वो सही हो जाता है। इसके अलावा उपभोक्ता द्वारा चुनी गई वस्तु की मात्रा संबंधित वस्तु की कीमत में वृद्धि के साथ घटती घटती या बढ़ती रहती है। तो संबंधित वस्तु क्या हुआ, हमने पहले भी बात की थी, संबंधित वस्तु यानी कि स्थापन्न वस्तु या फिर आपकी कहें पूरक वस्तु। तो किसी वस्तु की मांग आप तो आमतौर पर तब बढ़ती है जब उसके विकल्प की कीमत बढ़ जाती है। हमने विकल्प की भी बात की थी, यानी कि जो हमने सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट की, अगर आपको याद हो हमने बात की थी सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट का एग्जाम्पल अगर आप देखें तो चाय और कॉफी का हमने एग्जाम्पल लिया था। तो अगर जो है बेसिकली अगर जो है बेसिकली आपका किसी वस्तु की मांग कब बढ़ेगी, जब उसकी सब्स्टिट्यूट की कीमत जो है बढ़ जाती है, यानी कि अगर कॉफी की कीमत बढ़ जाती है, यानी मान लीजिए कॉफी जो है पहले दस रुपए में मिलती थी और सौ लोग कॉफी को खरीदते थे, अब क्या हुआ, कॉफी की कीमत जो है दस रुपए से बढ़कर के बीस रुपए हो जाती है। अब क्या करेगा, अब जो है इसमें से कई लोग ऐसे होंगे सौ में से जो अब बढ़ी हुई कीमत को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं क्योंकि कीमत बहुत ज्यादा बढ़ गई है। तो इसमें से मान लीजिए बीस लोग कॉफी को छोड़ देते हैं। अब बीस लोग अगर कॉफी को छोड़ेंगे तो वो क्या करेंगे, वो कॉफी के सब्स्टिट्यूट की तरफ जाएंगे, यानी कि चाय की तरफ आएंगे। तो अब कॉफी की कीमत अगर बढ़ी है तो कॉफी की कीमत बढ़ने की वजह से जो चाय की डिमांड है वो आपको यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आएगी। अतः कथन एक जो है वो आपका सही हो जाता है। आगे देखते हैं जिन वस्तुओं का एक साथ उपभोग किया जाता है, यानी कि जो पूरक वस्तुएं होती हैं उनका भी यहाँ पर एक एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेगा। तो पूरक वस्तुओं का एग्जाम्पल हमने देखा था पहले भी, चाय और चीनी एग्जाम्पल हो गया, जूते और मोजे एग्जाम्पल हो गई, कलम और स्याही एग्जाम्पल हो गई। तो सामान्य तौर पर अगर आप देखें तो एक अच्छी मांग करते अपने जो है एक अच्छी मांग अपने पूरक वस्तुओं की कीमत की विपरीत दिशा में आगे बढ़ती रहती है। तो इस तरह से आपका कथन दो जो है वो गलत हो जाता है। इसके अलावा उपभोक्ता जिन वस्तुओं की डिमांड करता है उसकी कीमत उसकी प्रकृति के आधार पर, आय में वृद्धि के आधार पर घटती और बढ़ती रहती है। अब एक उपभोक्ता की सामान्य वस्तु की मांग जो है उपभोक्ता की आय की दिशा में चलती है, यानी कि बेसिकली अगर कोई नॉर्मल प्रोडक्ट है तो नॉर्मल प्रोडक्ट क्या होगा, अगर उपभोक्ता की आय बढ़ेगी तो नॉर्मल प्रोडक्ट की डिमांड भी बढ़ेगी। लेकिन कुछ वस्तुएं होती हैं जिन वस्तुओं को कहा जाता है घटिया वस्तुएं, ये वस्तुएं बेसिकली विपरीत दिशा में काम करती हैं, यानी कि जब उपभोक्ता की आय बढ़ती है तो आपका घटिया जो वस्तुएं हैं इनकी डिमांड कम हो जाती है। जैसे कि अगर आप देखें तो मोटा अनाज जो है, मोटा अनाज बेसिकली आपका घटिया वस्तुएं कहलाता है। अब इसको अगर आप इस थ्योरी में सेट करें तो आप क्या कहेंगे, आप कहेंगे कि बेसिकली जो है मान लीजिए जो है आपकी आय जो है बढ़ जाती है। अब आपकी आय अगर आप बढ़ जाती है तो आप क्या करेंगे, क्या आप तब भी मोटा अनाज खाएंगे? नहीं, तब आप मोटा अनाज नहीं खाएंगे, तब आप जो है गेहूं खरीद करके लाएंगे। तो मोटे अनाज की जो डिमांड है वो कम हो जाएगी, यानी कि जब तक आपकी आय कम है मोटे अनाज की डिमांड ज्यादा है, जब तक आपकी आय, जब आपकी आय ज्यादा हो जाएगी तो मोटे अनाज की डिमांड जो है वो कम हो जाएगी। तो इन वस्तुओं को कहा जाता है आपकी घटिया वस्तुएं, जो कि आय के साथ नकारात्मक रिलेशन रखती हैं। तो इस तरह से आपका विकल्प ए जो है वो यहाँ पर सही हो जाता है। आगे देखते हैं हमारा अगला जो सवाल है उसमें आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी चुनी गई गतिविधि की अवसर लागत यानी कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट को दर्शाता है।
तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट की अगर आप बात करें, ऑप्शन ए है जेब से खर्च, ऑप्शन बी जेब से खर्च और सरकार द्वारा वहन की गई लागत, ऑप्शन सी छोड़े गए सभी अवसरों, छोड़े गए सभी अवसरों का मूल्य, ऑप्शन सी अगले सबसे अच्छे विकल्प का मूल्य, विकल्प का मूल्य को छोड़ दिया, जिसे छोड़ दिया गया है। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन डी। क्या होता है, आप सबसे पहले इंपॉर्टेंट वर्ड आता है अवसर लागत यानी कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। क्या होता है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट? तो मान लीजिए कि जो है बेसिकली आपके पास तीन विकल्प मौजूद थे किसी काम को करने के लिए, ऑप्शन ए, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी। अब होता क्या है, आपने क्या आपके आपने क्या चूज किया, आपने किसी काम को करने का ऑप्शन बी चूज किया। अब यहाँ पर ऑप्शंस की अगर हम बात करें, प्रेफरेंस की बात करें, क्रम की बात करें, तो इसमें ऑप्शन ए सबसे बेस्ट, ऑप्शन बी सबसे बेस्ट ऑप्शन था, ऑप्शन सी यहाँ पर सेकंड बेस्ट ऑप्शन था और ऑप्शन ए यहाँ पर थर्ड बेस्ट ऑप्शन था। तो आपने क्या किया, आपने फर्स्ट सबसे बेस्ट ऑप्शन चूज कर लिया। अब इसके अलावा आपने सेकंड ऑप्शन चूज नहीं किया। अब आपने जो सेकंड ऑप्शन चूज नहीं किया उसकी वजह से आपको कुछ फायदा भी हुआ और कुछ नुकसान भी हुआ। तो इसी फायदे नुकसान के आकलन को आप कहते हैं अवसर लागत। तो यानी कि आपने जो सबसे बेस्ट ऑप्शन छोड़ा है उस सबसे बेस्ट ऑप्शन की लागत क्या थी, उसका कॉस्ट क्या था, उसको छोड़ने पर आपको कितना प्रॉफिट हुआ, कितना नुकसान हुआ, इसको आप कहते हैं अवसर लागत यानी कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अब हमने अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी देख लिया, ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकालना किसी कंपनी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है ताकि वो अपने निर्णय लेने की जो क्षमता है उसको और ज़्यादा बेहतर कर सके, अपने निर्णय को और ज़्यादा लाभदायक बना सके। तो ये हमने अपॉर्चुनिटी कॉस्ट को देखा। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अपने अगले सवाल को। तो हमारा अगला सवाल है, सवाल में आपसे पूछा गया है कि पूर्ण और प्रति व्यक्ति वास्तविक जीएनपी यानी कि ग्रॉस नेट प्रोडक्ट में वृद्धि उच्च स्तर के आर्थिक विकास का संकेत नहीं देती है यदि ऑप्शन ए औद्योगिक उत्पादन कृषि उत्पादन के साथ तालमेल बिठाने में विफल रहता है, ऑप्शन बी कृषि उत्पादन औद्योगिक उत्पादन के साथ तालमेल बिठाने में विफल रहता है, ऑप्शन सी गरीबी और बेरोजगारी बढ़ती है, या फिर ऑप्शन डी निर्यात की तुलना में आयात तेजी से बढ़ता है। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका बेसिकली ऑप्शन सी, यानी कि गरीबी और बेरोजगारी अगर बढ़ती है तो फिर यहाँ पर आप कह सकते हैं कि आपकी जो बेसिकली आप कह सकते हैं कि बेसिकली आपका जो जीएनपी है यानी कि ग्रॉस प्रति व्यक्ति जीएनपी जो है उसमें वृद्धि तो हुई है, लेकिन वो आर्थिक विकास के साथ जो है आर्थिक विकास का संकेत नहीं दर्शाती है। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट शब्द आते हैं, कुछ टर्म्स आते हैं, उन टर्म्स को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो पहला शब्द है वो है आपका जीडीपी यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी कि सकल घरेलू उत्पाद। अगर सकल घरेलू उत्पाद की आप बात करें, जीडीपी को अगर आप देखें तो ये एक निश्चित अवधि के दौरान, जो कि अमूमन अगर आप देखें तो एक साल की होती है, तो एक निश्चित अवधि के भीतर किसी अर्थव्यवस्था में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का बाजार मूल्य होता है आपका जीडीपी। तो जीडीपी हमने देखा कि एक इकोनॉमी के भीतर कितनी ज्यादा जो आपकी वस्तुएं हैं, जो प्रोडक्ट हैं और कितनी सर्विसेज हैं, इनका उत्पादन जो हुआ है, इसको आप क्या कहेंगे, इसको आप कहेंगे जीडीपी।
इसके बाद जो अगला शब्द आता है वो है आपका जीएनपी, यानी कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद, ग्रॉस नेट प्रोडक्ट। जीएनपी की अगर आप बात करें तो इसमें बेसिकली आपका जीडीपी शामिल होती है और जीडीपी के साथ साथ विदेशों से जो शुद्ध कर आय आता है, शुद्ध कारक आय आती है, उसको भी आप जीएनपी में शामिल करते हैं। तो जीएनपी देश के उत्पादन कारकों द्वारा उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को मापता मौद्रिक मूल्य को मापता है, चाहे उसका स्थान कुछ भी रहा हो, यानी कि चाहे उसका प्रोडक्शन देश के भीतर किया गया हो या फिर देश के बाहर किया गया हो। इसको भी अगर किसी भारतीय व्यक्ति द्वारा मापा गया, भारतीय व्यक्ति द्वारा उत्पादित किया गया है या उत्पादन कारकों या भारत के जो है उत्पादन कारकों का इस्तेमाल करते हुए तैयार किया गया है, तो वो भी आपका जीएनपी में शामिल किया जाएगा। अब अगर आप दोनों के डिफरेंस की बात करें तो जो जीडीपी है वो अर्थव्यवस्था में अपनी व्याख्या को केवल भौगोलिक सीमाओं तक सीमित करता है, यानी कि जीडीपी में आप केवल देश के भीतर की चीज़ों को शामिल करते हैं, जबकि जीएनपी की अगर आप बात करें तो जीएनपी का जो विस्तार है वो नागरिकों द्वारा की गई शुद्ध विदेशी आर्थिक गतिविधि को भी शामिल करता है। यानी कि जीएनपी में आप नागरिकों के ओर से अगर विदेशों में भी कुछ अर्जित किया गया है तो उसको भी आप कहाँ शामिल करेंगे, उसको भी आप जीएनपी में शामिल करेंगे। अब ये हमने जीडीपी और जीएनपी में डिफरेंस को देखा। अब दो शब्द यहाँ पर और आते हैं। पहला शब्द है आपका नामात्र जीडीपी, यानी कि नॉमिनल जीडीपी। नॉमिनल जीडीपी क्या होता है? तो नॉमिनल जीडीपी में बेसिकली आप किसी देश द्वारा उत्पादित सभी वस्तुओं सेवाओं के मूल्य को उनके मौद्रिक बाजार मूल्य के आधार पर मापते हैं, यानी कि उनकी जो मार्केट वैल्यू है या फिर आपका है मार्केट प्राइस जो है उसके आधार पर मापा जाता है। यानी कि आप कह सकते हैं कि यहाँ पर आपका जो इन्फ्लेशन है उसको एडजस्ट नहीं किया जाता। जबकि दूसरा शब्द आता है रियल जीडीपी या फिर रियल जीएनपी। तो रियल जीएनपी में क्या होता है, रियल जीएनपी में बेसिकली आपका इन्फ्लेशन को एडजस्ट किया जाता है और इसे एक आधार वर्ष की कीमत के आधार पर मापा जाता है। अब तीस, अब यहाँ पर जो चौथा पांचवा इंपॉर्टेंट शब्द आता है वो है आपका प्रति व्यक्ति जीएनपी। प्रति व्यक्ति जीएनपी क्या है? तो प्रति व्यक्ति जीएनपी बेसिकली ये एक वर्ष में किसी देश द्वारा उत्पादित सभी वस्तुओं सेवाओं का कुल मूल्य है, जिसको अगर आप उस देश की जनसंख्या से डिवाइड कर देंगे, यानी कि एक देश के अंदर मान लीजिए बेसिकली आपका सौ रुपए, एक देश की जो जीडीपी है वो सौ रुपए की है और वहाँ की जनसंख्या दस रुपए दस है, तो आप, आप क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे और उसकी प्रति व्यक्ति जीएनपी क्या निकल के आएगा, वो आएगा आपका दस निकल करके आएगा। ये हमने जीडीपी और जीएनपी की बात की। अब पूर्ण और प्रति व्यक्ति वास्तविक जीएनपी में जो वृद्धि है वो आर्थिक विकास का संकेतक नहीं देती है यदि उस देश में गरीबी और बेरोजगारी बढ़ रही है, क्योंकि अगर देश की जीएनपी बढ़ती है और बेरोजगारी और गरीबी भी बढ़ती है तो इसका मतलब यह है कि वहां पर समावेशी विकास मौजूद नहीं है, वहां पर जो है इंक्लूसिव डेवलपमेंट नहीं है, किसी की आय ज़्यादा बढ़ रही है, किसी की आय कम बढ़ रही है। तो ये चीज़ जो है बेसिकली आपको देखने को मिल जाती है। तो इस तरह से यहाँ पर ऑप्शन सी जो है वो आपका सही जवाब हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अपने अगले सवाल पे। तो हमारा जो अगला सवाल है उसमें आपसे पूछा गया है कि किसी देश के जीडीपी अनुपात में कर की वृद्धि, कर की कमी निम्नलिखित में से क्या इंगित करती है। हमारा जो कथन है, अब कथन एक आर्थिक दर में कमी, कथन दो राष्ट्रीय आय का कम न्यायसंगत वितरण। तो उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही कथन सही है या फिर है? ऑप्शन है हमारे केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो और एक और दो दोनों, या फिर ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। सही जवाब क्या है इसका? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी कि कथन एक यहाँ पर केवल सही है। कथन एक पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक जो शब्द समझना इंपॉर्टेंट है वो है कर टू जीडीपी रेशो, कर से जीडीपी अनुपात। क्या होता है ये? ये बेसिकली आपका किसी देश के जीडीपी के सापेक्ष कर राजस्व का अनुमान जो है दर्शाता है। तो उदाहरण के लिए अगर आप देखें किसी देश का जीडीपी अनुपात जो कर जीडीपी अनुपात जो है 20% है, तो इसका मतलब यह है कि अगर उस देश की जीडीपी 100 रुपए है तो उसमें से 20 रुपए तकरीबन आपका कहाँ से आता है? 20 रुपए आता है आपका कर राजस्व के माध्यम से, यानी कि टैक्स रेवेन्यू के माध्यम से। अब जो आपका कर टू जीडीपी अनुपात है वो बेसिकली आपका साल दर साल, साल आधार पर मापा जाता है, क्योंकि देश की इकोनॉमी की सिचुएशन कैसी है उसको मापने के लिए, उसको देखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब जो है जो कर आर्थिक, जो आपका कर है वो आर्थिक गतिविधियों से संबंधित होती है, इसीलिए अनुपात जो है सापेक्षिक सुसंगत माना, अपेक्षाकृत सुसंगत माना जाता है। हालांकि जब सकल घरेलू उत्पाद जो है बढ़ता है तो कर राजस्व भी बढ़ना चाहिए, लेकिन वहीं दूसरी तरफ जब देश में आर्थिक मंदी आती है तो परिणाम स्वरूप विकास दर कम होती है और इसकी वजह से बेरोजगारी बढ़ती है और उपभोक्ता कम खर्च करते हैं, यानी कि आपका जो टैक्स है वो कम हो जाता है। तो इसकी वजह से जब इस तरह से जब आपके देश में आर्थिक मंदी आती है तो आपके देश में जीडीपी टू कर टू जीडीपी रेशियो जो है वो कम हो जाता है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन ए जो है यहाँ पर जो आर्थिक विकास की दर जो ये आपका सही हो जाता है। आप कथन दो की अगर आप बात करें तो राष्ट्रीय आय का कम न्यायसंगत वितरण सीधे तौर पर कर जीडीपी अनुपात में कमी को नहीं दर्शाता है। तो इस तरह से आपका जो कथन दो है वो गलत है। तो इस तरह से ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। तो हमारा जो अगला सवाल है वो आपका वॉशिंगटन कंसेंसस से जुड़ा हुआ है। सवाल है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन से वॉशिंगटन सर्वसम्मति के प्रस्ताव हैं? हमारे जो कथन है वो है आपका राजस्व अनुशासन, निजीकरण, व्यापार उदारवाद या फिर कर सुधार। तो नीचे दिए गए कोड का उपयोग करते हुए हमें सही विकल्प का चुनाव करना है। हमारे ऑप्शन हैं केवल एक, ऑप्शन ए केवल एक और तीन, ऑप्शन बी केवल तीन और चार, ऑप्शन डी एक तीन एक दो तीन और चार, या फिर ऑप्शन डी केवल दो। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन सी, यानी कि एक दो तीन चार सभी यहाँ पर वॉशिंगटन कंसेंसस में शामिल थे। आप सबसे पहले सवाल उठता है कि वॉशिंगटन कंसेंसस है क्या? तो वॉशिंगटन सर्वसम्मति या फिर कंसेंसस ब्रिटिश अर्थशास्त्री जॉन विलियमसन द्वारा दिया गया एक शब्द है जो 1989 में दिया गया था। ये क्या है? ये आपका नीतिगत सुधारों का एक सेट है, एक ग्रुप है जिस जो जिस जिन सुधारों को कोई देश अपने क्षेत्र में लागू कर सकता है। अब यहाँ पर 10 प्रस्तावों की बेसिकली बात की गई है। कौन कौन से प्रस्ताव हैं? इसमें पहला है आपका राजकोषीय अनुशासन, तो इस वजह से कथन एक सही है। उच्च आर्थिक रिटर्न और प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल, प्राथमिक शिक्षा और बुनियादी ढांचे जैसे जो आय वितरण में सुधार की संभावना वाले क्षेत्र हैं उनमें सार्वजनिक व्यय की जो प्राथमिकता है उसको पुनर्निर्देशित करना। कर सुधार भी एक इसमें सुझाव है, कथन चार इसलिए सही है। ब्याज का उदारीकरण, ब्याज दर का उदारीकरण, एक प्रतिस्पर्धी विनिमय दर बनाना, व्यापार उदारीकरण कथन तीन सही है। एफडीआई के प्रवाह का उदारीकरण, निजीकरण और कथन दो सही है। अविनियमन, प्रवेश और निकास की बाधाओं को समाप्त करना, यानी कि आप कह सकते हैं ईज ऑफ बिजनेस को बढ़ावा देना, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा देना। तो ये भी यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, संपत्ति के अधिकार की सुरक्षा करना। तो इस तरह से आपका कथन जो विकल्प सी है वो सही जवाब हो जाता है। अब अपने अगले सवाल को देखें तो हमारा सवाल है कि नियोजन की निम्नलिखित विधियों में से कौन सी विधि कारक आवंटन और उत्पाद पैदावार के संदर्भ में विकास प्रयासों के निहितार्थों को पूरा करने का एक प्रयास है ताकि आय और रोजगार को अधिकतम किया जा सके। हमारे विकल्प है ऑप्शन ए परिप्रेक्ष्य योजना, ऑप्शन बी भौतिक योजना, ऑप्शन सी वित्तीय योजना या फिर ऑप्शन डी सांकेतिक योजना। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका भौगोलिक योजना। तो भौगोलिक योजना को आप कह सकते हैं कि इसका जो है ऑप्शन सही बी जो है सही जवाब हो जाता है। अब अगर सवाल को एक बार आप देखें तो सवाल में बेसिकली सबसे पहले बात की गई है परिप्रेक्ष्य योजना की। तो परिप्रेक्ष्य योजना को आप एक रणनीतिक योजना के तौर पर, स्ट्रैटेजिक प्लान के तौर पर या फिर एक दीर्घकालिक योजना के तौर पर देख सकते हैं, जिसे बेसिकली आपका 10 से 20 साल या फिर आमतौर पर पंचवर्षीय योजनाओं के साथ ही इसे अंतर्निहित किया जाता है। तो अल्पकालिक लक्ष्यों के अलावा दीर्घकालिक लक्ष्यों का भी पालन इसमें किया जाना चाहिए। इसके अलावा भौतिक नियोजन को की अगर आप बात करें तो भौतिक नियोजन का उपयोग बेसिकली आपका भूमि उपयोग पैटर्न से संबंधित नियोजन में किया जाता है। और पंचवर्षीय योजना जो सेकंड हमारा 5 ईयर प्लान था उसको अगर आप देखेंगे तो वहां पर कहा गया है कि ये जो आपका भौतिक नियोजन है वो आपका कारक आवंटन और उत्पाद पैदावार के संदर्भ में विकास प्रयासों के निहितार्थों पर काम करने का प्रयास करता है ताकि आय और रोजगार को अधिकतम किया जा सके। तो इस तरह से आपका जो विकल्प बी है वो सही जवाब हो जाता है। इसके अलावा इसे आप अल्पकालिक योजना के बजाय समग्र दीर्घकालिक योजना के तौर पर भी देख सकते हैं। और अगर आप बात करें इस पर वित्तीय, जो अगला वित्तीय नियोजन है, फाइनेंशियल प्लानिंग को अगर आप देखें तो ये बेसिकली आपका किसी की आय और व्यय और इसके अलावा वित्त से संबंधित भविष्य के प्रबंधन का भविष्य के प्रबंधन को दर्शाता है। तो इस प्रकार की जो योजना है, जो आपका फाइनेंशियल प्लानिंग है, वो मुद्रास्फीति से बचने और आर्थिक स्थिरता प्रदान करने के उद्देश्य से की जाती है ताकि आपका मांग और आपूर्ति के बीच में असंतुलन को दूर किया जा सके। तो ये हमने बेसिकली फाइनेंशियल प्लानिंग की बात की। इसके अलावा एक शब्द यहाँ पर और आता है वो है सांकेतिक योजना, राष्ट्रीय जो है सांकेतिक योजना। तो ये बेसिकली आपका राष्ट्रीय आर्थिक योजना का एक रूप है जिसमें कई वर्षों में आमतौर पर लगभग 5 वर्षों में राष्ट्रीय उत्पादन की वृद्धि का लक्ष्य जो है निर्धारित किया जाता है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। तो यहाँ पर जो आज का हमारा इकोनॉमी का सेगमेंट है वो समाप्त होता है और मुझे उम्मीद है कि वीडियो में हमने जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर बात की है वो आपको समझ में आए होंगे। और अगर आपके प्रश्न पत्र में इसको लेकर के कोई भी सवाल आता है तो उस सवाल को सॉल्व करने में आपको किसी भी तरह की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। और अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो उसको आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और कमेंट बॉक्स में हमने आपसे एक और सवाल पूछा था, उसका जवाब भी आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो ये इसी नोट के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं कि जीडीपी की फुल फॉर्म क्या है, तो जीडीपी की फुल फॉर्म आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आरबीआई की फुल फॉर्म आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट जो है फुल फॉर्म्स हैं जो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सेबी के फुल फॉर्म आप बता सकते हैं, सेबी क्या है, इरडाई क्या है। तो ये जो तमाम इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं इनकी जो फुल फॉर्म है वो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। यहाँ पर वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।